एक तरफ जहां मध्यपिदेश शरकार करोड रुपे खर्च करके व्रक्षा रोपन जैसे महत्वपूर्ण अभियान चला रही है तो वहीं दूसरी और वन विभाग की लापरवाई से वन माफिया खुले आम पेड़ों की कटाई कर रहा है जैसे जंगलों के अस्तित्व पर लापरवाई के करण हो रहा है जिससे वन माफिया खुले आम सरेई से हरे बरे पेड़ों को काट कर शेहरों में बेचने के लिए ले जा रहा है इन पेड़ों को काटने के बाद इनकी सिल्लियां तैयार की जाती हैं और फिर महंगे दाउं पर इन्हें शेहरी इलाकों में ब जादा कि आपने हमें कुछ वीडियो दिखाए हैं और कुछ फोटोग्राफ दिखाए हैं उसे पष्ट हो रहा है कि यह जो विक्ष काटे जा रहे हैं यह विभाग के द्वारा जो उत्पादन किया जाता है भारत सरकार द्वारा स्वीकृत वरकिंग प्लान के अधार पर वह मतिपरदेश की महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण के उद्दिश से समवेदनशिल मुख्यमंतरी शिवरा सिंह चोहां द्वारा मुख्यमंतरी लारली बहना यूजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपए दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुँचाई जाएगे योजना की प्रक्रिया बेहसरल और निशुलक है योजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं भटकने की आवश्यक्ता भी नहीं है दस जून को पहली किस्त बहनों के खाते में आजाएगी एक हजार रुपएया की पहली किस्त योजना से जुड़ी अधिक चानकारी हेल्प लाइन नंबर 0755 2700800 एवं वेबसाइट cmladlibehna.mp.gov.in पर राप्त की जा सकती है वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विश्लिशक हम करते हैं सट्यका अनवेशा दखल नीउस आपके हफ्रे आप देख रहे हैं दखल नीउस